साथियों नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी प्रकरण के साथ मैं आपके बीच में उपस्थित हूं। आदेश तीन तीस तारीख की सुनवाई का जो है जारी हो चुका है और आप सभी के बीच में एक गलत जानकारी प्रोवाइड करा दी गई है कुछ लोगों द्वारा, ठीक है, एक वायरल मैसेज जैसा, तो उससे थोड़ा सा आप लोग नकारात्मक की तरफ जा रहे हैं, उस चीज़ को आप अपने दिमाग से निकालें, ठीक है। वो क्या है मैं चर्चा करूंगा, तो बनी रहेगा वीडियो के अंत तक। चलते हैं ऑर्डर की तरफ। ये रहा आपका आदेश, यहाँ से आप देखिए इस चीज़ को। कोर्ट नंबर आठ में आपका मामला लगा था अस्सी छप्पन दो हज़ार बीस, और अगर नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, rishabh mishra एंड अदर्स, ठीक है, और यहाँ पे डॉक्टर साहब और अमित सिंह भदौरिया साहब, ठीक है, और नीचे आ जाइए आप, यहाँ पे जो भी तमाम अधिवक्ता मौजूद रहें, ठीक है, उन सभी माननीय अधिवक्ताओं के नाम, और नीचे आते जाएं आप। यहाँ से ये जो लाइन है, यहाँ से थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट हुआ है आप सभी में, इस कन्फ्यूजन को मैं दूर कर दूँ, ठीक है। ये कहा गया ग्रुपों में कि बारह तारीख को फाइनल सुनवाई यानी कि फाइनल कर दिया जाएगा मामला, ऐसा कुछ। तो आप सभी को बता दें ऐसा कुछ नहीं है, फाइनल बहस के लिए नहीं बुलाया गया। इस लाइन के कहने का मतलब ये था कि आप इसमें ऑर्डर में देखेंगे तीन सौ तिरालीस का जिक्र आपको मिलेगा, यहाँ पे आप देखिए, ठीक है। तो सीधा सीधा हम आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं, ठीक है, पूरा ऑर्डर पढ़ पढ़ के, ठीक है, एक एक स्टेप पे आपको समझाना मुझे नहीं लगता है कोई बहादुरी वाला काम है, एक छोटी से लाइन में आपको सारी चीज़ें मैं समझा दूँ वो बेहतर है। कहने का मतलब ये है कि थ्री फोर थ्री के साथ जो भी चीज़ें होती हैं, तीन सौ तिरालीस जो इलाहाबाद डबल बेंच में लीड कर रही याचिका है, उस पर जो जी जो भी चीज़ें निकल करके आती हैं वो सारी चीज़ें बारह को जो है फॉलो कराएगी, बारह को जो है उस चीज़ पे डिपेंड करेगा, वो सारी चीज़ें बारह तारीख को डिपेंड करेंगी, यानी बारह अगस्त को जो सुनवाई होनी है उस पर, यानी कि तीन सौ तिरालीस पे माननीय जज साहब के तरफ से जो भी चीज़ें आएंगी, जो भी निर्णय निकल के आता है, जो भी चीज़ें होती हैं, उस पर बारह आठ दो हज़ार इक्कीस को आगे जो एक्शन लेना है वो माननीय जज साहब की तरफ से लिया जाएगा। ऐसा मैसेज भी आपको ग्रुप में दिया गया है कि तीन सौ तिरालीस के साथ जो भी चीज़ें होती हैं उसके बाद यहाँ आगे कार्य बढ़ जाएगा, यहाँ जो है आदेशित कर दिया जाएगा आगे जो भी चीज़ें करनी है, बस इतनी सी बात है। और ये नहीं है कि फाइनल हियरिंग है बारह को, ये चीज़ अपने दिमाग से आप निकालें। अब बात करते हैं माननीय अधिवक्ता महोदय कौन उपस्थित रहे कौन नहीं, तो आप गौर करिएगा, लिस्ट को बेहतर तरीके से पढ़ लीजिएगा और इसके बाद फिर आप सवाल जवाब करिएगा कौन से अधिवक्ता रहें कौन से नहीं अधिवक्ता रहें, ठीक है। आप सभी को एक जानकारी के लिए ज़रूर बता देंगे कि उत्तर कुंजी प्रकरण का जो ग्राउंड तैयार किया गया वो वरिष्ठ अधिवक्ता माननीय डॉक्टर एल पी मिश्रा साहब और उनके साथ एक बहुमूल्य योगदान रहा अमित सिंह भदौरिया साहब का, जिन्होंने हर कदम पे इस याचिका को सुप्रीम कोर्ट से लेकर के डबल बेंच, सिंगल बेंच, हर जगह से जो है बचाते हुए आज भी सेफ रखे हैं और आज भी एक उम्मीद जिंदा रखे हैं। और उसी उम्मीद पे आज हज़ारों अभ्यर्थी जिंदा हैं कि आज नहीं तो कल हमें इस पे कुछ ना कुछ मिलेगा और हम ज़रूर एक ना एक दिन सफल होंगे। अब बात करते हैं इलाहाबाद डबल बेंच की तैयारियों की। तो वहाँ की तैयारियाँ अपने स्तर पे जो भी करनी है वो हम पूरी तरह से लगे हुए हैं। आज भी और अभी भी तैयारियाँ जारी हैं मैराथन स्तर पे, कोई कमी कहीं से ना रह जाए, ये हमारी जिम्मेदारी है। बाकी ग्रुपों में क्या चल रहा है, सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, कौन अधिवक्ता उपस्थित हो रहे हैं, कौन अधिवक्ता नहीं उपस्थित हो रहे हैं, भैया हम नहीं शो करना चाहते, हम नहीं सोशल मीडिया पे वायरल करना चाहते चीज़ें, हम नहीं बताना चाहते हमें क्या करना है। हमें जो करना है वो हम करेंगे। बस याद रहे जो भी होगा वो आपके बेहतरी के लिए होगा, बस यही चीज़ें कहेंगे, क्योंकि नौकरी हमें करनी है, नौकरी आपको करनी है। कुछ साथियों ने कमेंट किया कि आज डेढ़ साल से झेला जा रहा है। भैया आप लड़ किससे रहे हैं, आप इस चीज़ को अपने दिमाग में रखिएगा और तमाम आदेश को निकाल करके देखिएगा कौन से आदेश आपके खिलाफ थे कौन से नहीं। बाकी टीका टिप्पणी बातें जो है आप कर सकते हैं, ये आप ये आपको अधिकार संविधान देता है, आप ऐसा कह सकते हैं, उसमें कुछ नहीं कहना। बस इतनी सी बात है। आदेश को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित ना हो। ये थोड़ा सा एक कन्फ्यूजन जो था वो मैंने आपको दूर कर दिया है कि बारह को फाइनल हियरिंग नहीं है, बारह को माननीय जज साहब डिसाइड करेंगे करना क्या है। तो इतनी सी बात है और डिपेंड करता है थ्री फोर थ्री के साथ, तीन सौ तिरालीस के साथ। वहाँ के लिए हम तैयार हैं और भी टीमें तैयार हैं, अपना हंड्रेड परसेंट सब बेहतर करेंगी, क्योंकि सभी का मान सम्मान और बहुत सारी चीज़ें इस नौकरी से जुड़ी हैं, इस उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के उत्तर कुंजी प्रकरण से जुड़ी है। तो मिलता रहूँगा मैं विशेष जानकारियों के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।